LCM of one two and one six यानी बारह और सोलह का lcm निकालना सीखेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल सिंपल है, इन दोनों के हम प्राइम फैक्टर करेंगे। हमारा मेथड है prime factorisation. Prime factor करने के लिए दोस्तों आप जानते हैं कि हमें अपना प्राइम नंबर से डिवाइड करना होता है। टू थ्री फाइव सेवन ये आपके फोर प्राइम नंबर है। देखो इसमें टू का डिवाइड किया कितना, सिक्स टाइम हो गया। सिक्स में टू का डिवाइड किया कितना, थ्री टाइम। थ्री में थ्री का डिवाइड आपका वन टाइम। यहाँ पे इसमें टू का डिवाइड किया कितना, एट टाइम। एट में टू का डिवाइड किया कितना, फोर टाइम। फोर में टू का डिवाइड किया कितना, टू टाइम। टू में टू का डिवाइड दोस्तों आपका वन टाइम। तो यहाँ पे वन टू के फैक्टर हमें क्या मिल गया आपका, देखो इसके फैक्टर क्या मिल गया हमें, ठीक है। हमें क्या निकालना है दोस्तों अपना lcm. तो यहाँ पे एक सिंपल सा प्रोसेस करना है, ध्यान से समझना दोस्तों। पहला स्टेप, दोनों के कॉमन फैक्टर देखो, यानी ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है, इसको एक बार लिखते जाना है, ठीक है। अब उसके बाद जो पीछे बचे हुए फैक्टर उनको लेना है। देखो यहाँ पे आपका कौन थ्री बचा हुआ है, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई टू बचा हुआ है। इन सब का हमें अब करना है मल्टीप्लाई। तो ये बारह चौबीस मल्टीप्लाई दो कितना, अड़तालीस। तो यहाँ पे इनका lcm कितना आ गया दोस्तों आपका अड़तालीस, यानी फोर्टी एट निकल कर आया है। तो इस तरह से है जो आप अपना prime factorisation के द्वारा lcm निकाल सकते हैं। यानी वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल के प्लेलिस्ट पर विजिट करें। Thank you.